नमस्कार विद्यार्थियों, मैं prashant jadhav SUCCESS HOME TUTOR में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो अब मैं शुरू करने जा रहा हूं अपना सेशन। तो listen carefully and pay attention. I am starting my session. तो शुरू करते हैं अपना सेशन। राष्ट्रपति, हमारे देश के जो राष्ट्रपति है उनका नाम है रामनाथ कोविंद। बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि देश के जो हमारे प्रमुख है, कार्यकारी प्रमुख तो नहीं मगर घटनात्मक जो प्रमुख है उन्हें राष्ट्रपति कहा जाता है और उनका नाम जो है वो है रामनाथ कोविंद। अगला प्रश्न, उपराष्ट्रपति, हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति है उनका नाम है वेंकैया नायडू। उपराष्ट्रपति का पद जो कि राष्ट्रपति पद के नीचे होता है, यानी राष्ट्रपति के जो अधिकार है वो उपराष्ट्रपति को भी मिलते हैं, जबकि राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो उनकी जगह उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति पद की नियुक्ति तक काम कर सकते हैं। अगला, अगला पद प्रधानमंत्री, हमारे देश के जो प्रधान प्रधानमंत्री है वो नरेंद्र मोदी है। बहुत ही महत्वपूर्ण पद है। देश के जो कार्यकारी प्रमुख होते हैं उन्हें प्रधानमंत्री कहा जाता है। और हमारे देश के जो प्रधानमंत्री है वो नरेंद्र मोदी अभी है, और पहले जो प्रधानमंत्री थे वो थे पंडित नेहरू। हमारे देश के मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबडे, देश के जो मुख्य न्यायाधीश यानी सुप्रीम कोर्ट के, जो कि सबसे ऊंचा जो कोर्ट है राजधानी में जो स्थित है कैपिटल दिल्ली में, तो उसे सुप्रीम कोर्ट कहा जाता है और उसके जो मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम है एस ए बोबडे। रेल मंत्री पीयूष गोयल, रेल मंत्री जिनका नाम है पीयूष गोयल, बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है ये। खेल मंत्री किरण रिजिजू, किरण रिजिजू जो कि रेल मंत्री हैं, किरण रिजिजू।
गृह मंत्री गृह मंत्री हमारे देश के जो गृह मंत्री हैं उनका नाम है अमित शाह, जो कि भाजपा के अध्यक्ष भी है। यानी हमारी देश की जो सरकार है अभी, भाजपा सरकार तो उस भाजपा पार्टी के वो अध्यक्ष भी है। रक्षा मंत्री, हमारे देश के जो रक्षा मंत्री हैं, उनका नाम राजनाथ सिंह है। क्या है उनका नाम? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और वो ज़रूर आप अपने ध्यान में रखेंगे। उनका नाम है राजनाथ सिंह। कृषि मंत्री, हमारे देश के कृषि मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। हमारे देश के कृषि मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। और अगला जो लास्ट का ऑप्शन है, लास्ट का जो क्वेश्चन है, बीसीसीआई के अध्यक्ष पूर्व कप्तान सौरभ गांगुली, यानी सौरभ गांगुली जो कि एक भारत के लिए एक वरदान साबित होने वाले कप्तान, क्योंकि उन उन्हीं के ही उन्हीं के ही अधिकार तले भारत ने बहुत सी ट्रॉफियाँ जीती थी और वही सौरभ गांगुली जो कि बीसीसीआई के अभी अध्यक्ष है, बहुत ही कॉम्पिटिटिव कप्तान थे वो। तो हमने आज कुछ gk के ऐसे क्वेश्चन देखे कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से और हमारे ज्ञान में बढ़ोतरी लाने के लिए। तो मैं prashant jadhav अपना ये शॉर्ट lecture यहाँ पर ख़त्म करता हूँ आप और आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।